वैसे तो देश भर में जनमास्ट में धूमधाम से मनाई जाती है लेकिन कोरोना महामारी ने कहीं न कहीं त्योहार की रौनक फीकी जरूर करती है बाजार में पस्रा सन्नाटा व्यपारों के माथे पर चुंता की लकीरे चाही हुई है देखे राइबरेली से हमारे सहयोगी उमार शनकर गी एक खास रेपोर्ट कोरोना का प्रहार और उपर से महंगाई की मार त्योहारों की रौनक नजर आए भी तो कैसे यू तो पूरी दुनिया में श्री कृष्ट चनमाश्मी बड़े ही हर्शुलास के साथ मनाई जाती है लेकिन बीते दो सालों से कोरोना महमारी के चलते त्योहारों की रौनक फीकी पड़ गई है कुरोना ने जहां त्योहारों की रौनक छीन ली है वहीं व्यापारियों की कमर भी तोड़ दी है जनमाश्मी पर जहां पहले मुख्य बाजारों में लोगों का हुजूम उमरता था वहीं अब कोविट प्रोटोकॉल के कारण सन्नाटा पसरा है वहीं बाजारों में महंगाई की मार का असर भी दिख रहा है कणिया जी के जनमाश्चसप की तैयारिया जो रोसो रो पर है पाजारओ में दुकाने संजना अस्तौड हो चुकी है ऐक दुकान है जहां हम आपको दिखा रही हैं तरह जो मलत कणिया के जी के मूरतियां है वो आपको आपको यहां सामने दिखाई दे रही है और जूले जो इसवार यहां बड़ा महत्र लोचों के लिए पैनने के लिए पोशा के उसके लिए हैं जैसे कोई कहीं कोई कारिकरम करता है अपने या तो प्रितिकादमा गूरूप में कनया जी को दर्शन करने के लिए कपड़े बच्चे को पहना जाते हैं और जन्मों सब्सक्राइब के बाद में बच्चे के साथ में किशन जी जिससे रिगे से भगवान श्री ने यहां जाने जाने में लिए और आपके यह फैन लाइट वाला रहादे रहता है और यह जाले मेटल के जूले और बहुत आइटम है इस सब आईटम है और यह वाला जूलाे जलता है सबस्राहे हैं спрос was do me well it's was recommend fall and that is in time film इसमें दो ही आइटम हारा कहारा है और है रात में दुकान जल्दी पड़ जाती है घराकवरा ग्राक हैनी आप देख रहोoden अन्नाटा हुआ है बिल्कुल कोई गिराक है नहीं अच्छा जिस तरीके से अब रात्री कल्फ्यू जो है वह भी लागू कर दिया गया फिर से तो उस दर्में क्या रहेगा कि दुकान कितने बजे खोलें कितने बंद करें उससे यह रहता है कि हमारा टाइम पहले तो यह जल् लगता नहीं है कि कुछ अच्छा दिख रहा है आपको महल देखी आज दो ही दिन बचे हैं और आज आपकी 27 तारीक हो गई और आज गिराक नहीं है आप खुद देखिए और मुझे नहीं लगता है कि इस बार कुछ रिस्पॉंस आएगा अच्छा तो यह हमारे साथ दुक जब धंदा ही मंदा है तो त्योहारों में रंगत कैसे होगी वहीं जब प्राइम टीवी की टीम बाके बिहारी के मंदिर पहुँची तो आस्था पर कोरोना भारी पड़ता दिखा मेरा नाम आचारा रजत पांडे है और हम लोगों की जन्मास्टमी से संबंदित तयारियां पिछले एक सब्ता से प्रारम हो चुकी है आप देखी रहें कि मंदर में फूल गंगले का सजावट का सफाई का काम चल रहा है जिसको हम पूर्ण रूप से समपूर कर देंगे कल शाम के पांच वजेता कल दिव्य फूल गंगला सजेगा मंदर में सजावट तयादी होगी और एक फुवारे का भी आयोजन किया गया है इसके साथ में बाल पाल प्रतियोगता भी रखी गई है प्रिशाद वितरन तयादी वगरा सभी कुछ होगा जसे तरीके से सपर्क पे बादकी जती कर्फिवी तो उस नहीं होता है देखिए जन्म की प्रक्रिया ऴो ass Разभी का जन्म होता है उसी प्तुदाथी द्वारा उसी विद्वान ठाक्वर்释 का जन्म होगा लेकिन इस बार जो वद्लाव है वो सिर्फ मैक्मादरन इतना हौग कि जो पहले भीड जहां सेकड़ों लोग हुआ करते थे वहां पर सिर्फ पांस साथ लोग रहेंगे जो कि मुक्यतिती हैं कमिटी के लोग हुए और पंडित जी इत्यादी उन्हीं सभी लोगों की उर्पस्तिदिये भगवान का जन्म होगा इसी तरह तो कहिना के यह बांते ह को मिलेगा लेकिन पुलिस की मौजूदगी में हम लोग पांस साथ लोगों के यह एंट्री करवाएंगे अधिक लोगों की एंट्री मंदिर में नहीं होगी और जो भी दर्शन करेंगे वह बाहर से ही करेंगे तो साफ है जिस तरीके से में जी ने बताया है कि कोरोना कोटो को पालन करते हुए यहां जो जन्माश्टमी का परवे उसको मनाया जाएगा आगरा से अमित शर्मा प्रेम टीवी वहीं आगरा में भी श्रिक्रिश्म जन्माश्टमी पर महंगाई और कुरोना का सर्थ साफ दिख रहा है आलम यह है कि दुकान ने तो सच गई है लेकिन ग्रहकों की संख्या ना के बराबर है हलांकि नाइट करफ्यू में मिली धील से श्राधालों में खुशी की लहर जरू भे लेगे ताश नगरी में बाल गोपाल के जरम दिन की तयारियां पूरी है बाजार सक चुके हैं मंदर जगमगा रहे हैं और देर रात जारी हुए आदेश ने श्राधालों के चहरे पर चमक ला दी है प्रशासन की गाइडलाइन के अंशार प्रोना की त्रास्ति को देखते हुए हम मास का प्रयोग करेंगे सेनियर्टाइजर के लिए लोगों को प्रोसाहित करेंगे और आपस में डिस्टेंस बना कर लोग बैठें इसका पालम करते हुए ये कारकम संपन करेंगे प्रतिवर्स ये भाद्रपद में अश्टमी की तिति और रोफरी नच्छत्र में भगवान का चन मनाया जाता है उसी करम में ये दिरसल कुरूना की कारण जारी लोगडाउन से बीते दो साल से श्रट धालू मंदिर में अपने आराथ ही के बाल सुरूप का दर्शन नहीं कर पा रहे थे लेकिन इस बार नाइट कर्फ्यू में धील के आदेश ने बाल गोपाल की दर्शन का रास्ता खोल दिया है हलांकी कोरूना गाइडलाइन के साथ ही मंदिर में प्रवेश की अनुमती होगी वहीं महामारी और महंगाई का असर भी त्योहार पर साफ जलक रहा है बाजारें तो सच गई हैं लेकिन खरेदार नहीं जलक रहे हम जानते हैं यहां के दुकंदारों से कि इस तुभार में क्या इस्ठिक है और भक्तों का किस तरह आना हो रहा है और में पूजन समागवी का कहते हैं दुकंदा भी इस करोना काल में क्या इस्थित है आपके ब्रॉसाय की ब्रॉसाय के थे और आज हर्चत है के तो इसले महेलाय काम निकली हुई है और महेंगाई थोड़े बढ़ी हुई है महें निकल राट भी चल रहा है तो उसका भी तो उसका कोई खास असर नहीं है पर जो पहले करते हैं जो पहले दो लाव डाउन हुए तो उससे जो गरीब आदमी के पास पैसे नहीं है खर्च करने के लिए तो उसका असर बहुत ज्यादा है और भी व्यापार पे बहुत ज़दा असर है कहीं न कहीं महंगाई से जनमाश्ट में किते होँआर पर भी असर पढ़ता हुआ नजर आ रहा है वेपारियों के चोहरे पर चिंता की लकीरे साफ नजर आ रही है दो दिन बाद जनमाश्ट में करते हुआ हैं हम रायवली सहर के मुख्य बाजार में खड़े हैं कभी यहाँ पर पैर रखने की जगे नहीं हुआ करते थी लेकिन चाहिए महंगाई हो चाहिए कि सरकार के द्वाला करोला गैडलाइन के पालन किया लेश हो हम कैमरा मैं से कहेंगे कि ओ दिखा यहाँ पर इस समय तिल्कुछ सननाता है मार्केट में कहीं पर भी कुछ भीर नहीं दिख रही हैं कभी एक दो वर्फों पहले यहाँ पर इस समय धखने की जगे नहीं हुआ करते थी आज दुकानों में रहत नहीं हैं लोग आ रहे हैं देख रहे हैं और सिर्फ देख देख के जा रहे हैं कहीं न कहीं महंगाई और करोना के दर्कें चल रहे हैं लोग घर से नहीं निकल पा रहे हैं सासन और पसासन लगातार आदेश कर रहा है कि रात दस बजे के बार नाइक तर्फियू का पालन करें इसी के दर के कारण बजारों में पूरी तरह से सल्लाटा पसला हुआ है कहीं न कहीं जल्मास्टर में करते हो हार फूरी सरेश अब की बार ठीका होता हुआ नजर आ रहा हो चाहे वो भक्त हो चाहे वो वे उसाही हो जबरावन रवीन के साथ ओन जंकर शुक्त वा प्राइम टीवी कुछ सालों से महामारी ने व्यापारियों की कमर तोर दी है त्योहार की रौनक छीनली है सोनभद्र और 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 आयया में जब ट्राइम टीवी की टीम ने जन्मास्टर मी की तैयारियों का ज्राइजा लिया तो क्यामरे पर व्यापारियों का दर्थ शलक उठा देखिए मंदिर में बच्ते धोलक की थाप और प्रिश्च भगवान को रिजानी की गीत यह नजारा है क्रिश्च की ससरौल की यूपी के और आयाज जन्पत के एर्वा कट्रा ब्लॉक में कुदर्गोड कजबा श्री क्रिश्च की ससराल के रूप में जाना जाता है पौर्णानिक तथ्यों के मुताबिक आज का कुदर्गोड द्वापर युग के समय कुंदपुर नाम से जाना जाता था देवी रुकमडी के पिता राजा बीश्मक की राजधानी थी और देवी रुकमडी इस मंदर में माता गौरी की पूजा प्रतिदिन करने आती थी पिता बीश्मक द्वारा श्री कृष्ण चे विवाकी बात देवी रुकमडी के भाई रुकम को बरदाश नहीं हुई तो उसने अपने साले शिशुपाल से देवी रुकमडी की शादी तै कर दी ऺचाद आधी दौत अज़ां अंग्री के नाम से जाती शुक्तमान ने कि खुण सब्सक्ता के लिए cel US तो भुझा विजाने देश तहा इथा यहां के राजाई वीष्मक थे राजा भीष्मक के पांच पुठ एक उत्रि थी बड़े पुठ का नाम रुकम रुष्मांतर रुकंतर इस तरीके से पांच नाम और रुकमी जी थी भगवाण स्रीकेश्ट की आधना रुकमी क्या करती थी इदर सुस्पाल जो है इनका रुकम का शाला था रुकम ने अपनी बहन की शाली सगे शाले के साथ सुस्पाल साथ प्या कर दी भगवाण किया करती थी इधर जो है माता पता उनके उनके शाक्त में नहीं थे और रुक्मली ने जो है एक ब्रहमर द्वारा अपनी पाती वेजी लेकर कर गे और भगवान श्री केष्ट यहां मंदर पर आये माता गौरी की रुक्मली पूजा करने आई थी शाधी के एक दिन पहले साधी के दिन पहले रुक्मली जी पूजा करने आई माता गौरी ने जो है शाध्षात्र को धर्शन दिये और आश्री वाद दिया और अश्री जगह पर लुप्त हो गए तभी शेष का नाम अलोपादेई मंदर पड़ा माता गौरी रुक्मली और भगवान श्री केष्ट उनको बढ़ कर ले गए और योधा यहां पर योधा आई जराशन सालव बगएरा वो यहां पर आश्री पुतला की तरीकेश खहे रहे और भगवान श्रीकेश रुक्मी जी को आस्ते से उनको ले गए देवी रुक्मली जो की कृश को बहुत प्यारी थी जब मियमा नुसार इस मंदर में पूजा करने आई तो श्रीकृश ने उनका हरं कर लिया उसी समय माता गौरी भी इस मंदर से आलोग हो गई तब से इस मंदर को आलोग देवी मंदर के नाम से जाना जाता है कि यहां पर उस स्था दाध्मों कात्तु ताता लगा रहता होना जाना बहुत ज्यादा रहता है जौरासी कोषी परिक्रमा होती जो पूर्मा और अममवस्या को लगाए याथी यह ताफी अच्छे भब आयोजन होते रहते हैं और कुदर कोड़ प्रसिद्ध हो गया श्री कृष्ट की ससुराल के नाम से और अपने प्रिये दामात के जन्दन का त्योहार बहुत ही धूमदाम से मनाना यहां का नियम हो गया है इस मंदर में जनमाश्मी तक लगातार कृष्ट भक्ती गीद गाये जाते हैं अर्या में जनमाश्मी का त्योहार मत्राविंदावन की तरह ही मनाया जाता है हाला कि महंगाई का असर यहां भी देखने को जरूर मिल रहा है बाजार की रौनक भले ही कम हूँ लेकिन कोरुना पर आस्ता भारी पढ़ रही है और एया से प्राइम टीवी के लिए जाहिद अक्तर की ये रिपोर्ट बहीं राजधानी लखनों के अगर बात करें तो जन्मास्टमी के परव पर बाजारों में खासा रौनक देखने को मिल रही है मंदिर सच्चुके हैं श्रिक्रिश्न के जनमोसफ को मनाने की तैयारियां पूरी है देखी हमारे सहयोगी अजहर की ये खास रिपोर्ट हमेशा की तरह इस बार भी देश में जनमास्टमी पूरे उत्सा और जोरों सोरों से मनाई जाएगी आपको बता दे जनमास्टमी का जो तेवार है वो बगवान करिश्न की जनमजिन के मौके पर मनाया जाता है और इस बार जो जनमाचिनी का तहवार है वो तीस अगस्त को पड़ रहा है आपको बता देए इस पर हम मौली है आलमबाद चोरा है पर जहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से यहां किस तरह से यहां पर दुकाने लगी होंगे और तमान कतीरी चीज़ें यहां पर बिक रही है और जो घर है वो किस वक्त द्वारा सजाए जाते हैं और तमाम तरह की यहां पर सजावज होती है और आपको बताने कोरोना की जो तीसरी लहर है वो भी ज़ता के लोगी को कहना है कि सब्चमबर की सुरवाद में आने वाली तमान प्रोटोकॉल के साथ लोग यहां पर आ दी है लेकिन ध्यान रहे कि कोरोना गाइडलाइन का पालन करना बेहर जरूरी है आपकी जरा सिला परवाहि आपके और आपके अपनों के लिए बेहत भारी पर सकती है बहराल इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही जाते जाते आप सभी को एक बार फिर से जन्मास्तिमी की धेर सारी शुपका में नमस्कार